Friends, this is Doctor Keshav Sadhwani. मैं इस इलाके में एनसीआर में पिछले तीन दशक से एज ए किडनी स्पेशलिस्ट सेवाएं दे रहा हूं। किडनी डिजीज़ बहुत कॉमन है आज की तारीख में, एंड सबसे कॉमन डिजीज़ जो किडनी की नज़र आती है उसे कहते हैं सीकेडी, Chronic Kidney Disease. अक्सर गुर्दे की बीमारियां जो होती हैं दो किस्म की कही जाती हैं। वन इज़ एक्यूट, AKI कहलाती है, and second is CKD, chronic, जो पुरानी होती हैं। दो कॉमनेस्ट बीमारियां हैं वर्ल्ड ओवर जिन्हें हम लाइफ स्टाइल डिसऑर्डर्स कहते हैं। वन इज़ डायबिटीज़, मधुमेह, सेकंड इज़ हाइपरटेंशन, उच्च रक्तचाप, ब्लड प्रेशर बढ़ जाए, शुगर हो जाए। तो इन दो लाइफ स्टाइल डिजीज़ का जो एंड रिजल्ट है as a complication kidney disease के रूप में अक्सर सामने आता है। तो हमारे किडनी डिजीज़ के जो सीकेडी के पेशेंट्स होते हैं उनमें मोस्ट कॉमन कॉजेज जो सोसाइटी में नज़र आते हैं, one is diabetes, second is hypertension. CKD जब भी अगर हो जाए तो यकीन मानिए दो चीज़ें तय हैं। वन, इट इज़ इरिवर्सिबल, हो गया सो हो गया, पीछे वापस नहीं जा सकते, irreversible. And second, it is potentially progressive, means उसके अंदर पूरी ताकत होती है आगे बढ़ने की। तो एज ए नेफ्रोलॉजिस्ट मैं किसी भी सीकेडी के पेशेंट को दो बातें कहता हूँ कि जो हो गया सो हो गया, आगे न बढ़े इसका इलाज कीजिए, और इसका कोई इलाज नहीं है। It's an incurable disease, it is treatable, it is incurable. आप उसको जड़ से काट नहीं सकते, आप उसको ट्रीट कर सकते हैं। तो ट्रीट करने की दिशा में अपने किडनी स्पेशलिस्ट की देखरेख में अपने शुगर का, अपने ब्लड प्रेशर का, और जो एसोसिएटेड प्रॉब्लम्स बहुत सारी होती हैं, जैसे यूरिक एसिड बढ़ जाता है, कोलेस्ट्रॉल बढ़ जाता है, बॉडी में पानी ज़्यादा जमा हो जाता है, या बॉडी में डिहाइड्रेशन हो जाता है, इन्फेक्शन हो जाते हैं, खून की कमी हो जाती है, एनीमिया हो जाता है, किडनी डिजीज़ में कई सारी बोन और मसल डिजीज़ हो जाती हैं। तो ये जितने भी कॉम्प्लिकेशन सीकेडी के हैं इनको भी एक किडनी स्पेशलिस्ट को एड्रेस करना पड़ता है। तो it needs a comprehensive patient care in form of के ये चीज़ आगे प्रोग्रेस न करे, और जो एसोसिएटेड ट्रबल्स हैं जो बीमारी के साथ जुड़ी रहती हैं, anaemia, electrolyte imbalance, fluid imbalance, भूख न लगना, मीन्स सिम्टम, इन सबको एक साथ इलाज करने को ही सीकेडी का इलाज कहते हैं। और ये लॉन्ग टर्म इलाज होता है एंड प्रोबेबली लाइफ लॉन्ग होता है। क्यों कि आगे पीछे जब सीकेडी कल्मिनेट करती है, एंड करती है, तो उसे कहते हैं end stage kidney disease. Kidney stage, kidney disease की आखिरी स्टेज। एंड आखिरी स्टेज जब होती है तो दवाइयों और परहेज़ के बूते पर काम नहीं चलता, फिर हमें एक आर्टिफिशियल विधि का सहारा लेना पड़ता है जिसे हम डायलिसिस कहते हैं। एंड जब डायलिसिस पे बात आ जाती है तो डायलिसिस पे या तो ज़िंदगी काट दीजिएगा या डायलिसिस से हटना है तो फिर अगली चीज़ होती है कि हम गुर्दे को प्रत्यारोपण में डाल दें, मीन्स किडनी ट्रांसप्लांटेशन कर लें। तो अल्टीमेटली सीकेडी का जो एंड रिजल्ट है वो ईएसआरडी है, एंड स्टेज किडनी डिजीज़, और उसका ट्रीटमेंट फिर रेगुलर डायलिसिस होती है या फिर किडनी ट्रांसप्लांटेशन। Thank you.